दोस्तो आपका एक बाद फिर हमारे यूटूब से नर्जसनात क्लासिज में स्वागत है तो हम देख रहे थे पटवारी हैं राज़तान पुलिस के दिए राज़तान के चीक के और उसमें सदरा था हमारा राज़तान का जियोग्राफी या राज़तान का भुगोल उसमें से हमने पहला टॉपिक राज़तान का इस्ततिय विस्तार वो पढ़ दिया और दूशरा टॉपिक था राज़तान का भोतिक शरूप या राज़तान का भोतिक विबाजन तो राज्तान का बोतिक विबाजन था, उसको हमने श्यार भागों में विबाजित किया था, पहला थार का मरुस्तल या पत्सीमी रेतिला मैदान, दूश्रा मज्यवर्तिय अरावली, तीसरा पूर्वी मैदान, और सौता दक्षिनी पूर्वी पठार या हडोती का पठार, उसमें से आज शुरुवात करते हैं दोस्तों, मरुस्तल से, मरुस्तल, अर्थार्त या पत्सीमी मरुस्तल है, इसके बारे मैं बात करेंगे, मैंने पहले भी बताया था, कि ये टॉपिक पढ़ने के बाद हमारे श्यार टॉपिक पूरे हो जाएंगे, ये मरुस्तल पढ़ जल सरक्षन और इसके बाद गरन है वो टौपिक भी पूरा हो जाएगा ऊचिप तो इस दूशरे टौपिक को पढ़ने के बाद हमारे ये शार टौपिक जो सेलेबस के पूरे हो जाएंगे अब बात करते हैं मुरुष्टल की मुरुष्टल के बाद अरावली की फिर पूरी मैदान की फिर हडोती के पठार की तो मुरुष्टल की बात करते हैं पसीमी राजस्तान है पसीमी राजस्तान में तेरा जिले पाए जाते हैं तेरा जिलो में से एक जिल जैसे कि यहाँ पर उपर आता है गंगानगर वो पिछले वीडियो में मैंने आपको 33 जिलो के ट्रिक याद करने की जो बताई थी वह याद कर लेना और अब मैं आपको दिलेवाई बताता हूँ ऊपर आता है गंगानगर, गंगानगर के बाद हन्मानगर हन्मानकट के बाद आता है चुरू के बाद आता है जुन जुनों और जुन जुनों के बाद आता है सिकर और यहापर आता है जेसलमेर और जेसलमेर के उपर आता है बीकानेर और बीकानेर यहापर आता है बाडमेर और यहापर आता है जोदपूर और यहापर आता है नागोर और यहापर आता है पाली यहापर आता है जालोर और यहापर आता है शिरोई तो एक दो तीन स्यार पास साथ आट नव दस इगेरा बारा तेरा यह तेरा जिले है उसमें से शिरोई जिले को सोड़ कर सेस बारा जिले है इनमें मरुस्तल का विस्तार है लेकिन युनेस्को ने बताया था कि 67 पर 30 बाग पर मरुष्टल का विस्तार है और इसके सपोर्ट में या इसके जो मरुष्टल है उसके विस्तार में 17 जिले आते हैं तो 13 जिले तो यह हो गई जो यूनिशकों ने माना उसके अनुसाद 17 जिले हैं उसमें से यहां पर एक अलवर जिला अलवर के बाद जैपूर जैपूर के बाद अजमेर अजमेर के बाद राज समद जो 13 जिले ये और 4 जिले ये 17 जिले यूनेस को ने बताया था जो राजितान का कुल सेत्रपल है उसके 67 परतिसत सेत्रपल पर जो मरुष्टल का विस्तार है उसमें 17 जिले आते हैं लेके सामने तया शिरोई जिले को सोड़कर 12 जिले है जो मरुष्टल के उसमें जो रिगिस्तान का विश्तार है या मरुष्टल है उसके बाद दोस्तों पहले भी मैंने बता दिया था कि एक सेट पहन साड़ इस मरुष्टल है इस मरुष्टल पर राजच्टान के को जनशंग क्या है अब एक और बात जैसे की उत्तर दक्षिण पूरवग पसिम ये उस्ण नवीन यूवा मानवकरत और दक्षिन पसिमिं जो मानसुनिक पहनों है उसके बाद अगली बात ये मरु मरुष्टल कहते हैं थार का मरुष्टल इस मरुष्टल को धार का मरुष्टल कहते हैं इसमें से जो राजिस्तान का मरुष्टल है उसे कहते हैं रेगिस्तान और इसी मरुष्टल को थार के मरुष्टल को हम पाकिस्तान में कहते हैं सेलिस्तान और राजस्तान मैं कहते हैं से रेगिस्तान तो ये भी बात आपको याद रखनी जरूरी है उसके बाद मरुष्टल का सेत्र फल 1,75,000 km इसको है ये मरुष्टल का सेत्र है और मरुष्टल में वायू का अपरदन होता है उस वायू के अपरदन को हम कहते हैं वायूड और कुछ सब्द है जो की गाह में समन्यात है आप बुजूर्गी या कोई और जो बोलते हैं वो सब्द हमारे एज इटीज बोक्स के अंदर दे दिये गए हैं जैसे कि जो मरुष्टल में पाणी होता है उस पाणी को कहते हैं पाल्दर पाणी जो मरुष्टल में वर्षा का जल है उस वर्षा के जल को हम कहते हैं पाल्दर पाणी उसके बाद अगला क्यूशन जो मरुष्टल है उसकी लंबाई है मरुष्तल की लंबा ही वो है सरसौू सारीश किलो मिटर मरुष्तल है। और इसकी सोड़ा यह वो अलग-अलग दो बुक्सों के अंतरगत दी गई है, एक में दी गई है 300 किलोमेटर और एक में 160 किलोमेटर, तो 300 किलोमेटर इसके अंतरगत है, लेकिन कई-कई मुका में 160 किलोमेटर भी दी गई है, उसके बाद इसका अक्सांची विस्तार देखते ह तो यह इस मरुष्डल का अक्सांस यह विश्तार है तो दोस्तों यह मरुष्टल है यह समुद्र तल से मरुष्टल का उत्तर और पूर्वी इस्साइब वो समुद्र तल से 300 मिटर मीर्स इस्साइब और इसके बाद जो मरुष्टल का दक्षीनी इच्छा है वो मरुष्टल का जो सम्मुद इतल से डेर्ड़ सु मिटर उनस आए उसके बाद अगला पॉइंट यह मरुष्टल है यह साथ हजार वर्षों की देने साथ हजार अर्था अर्था तीन हजार से सहजार इशा पूरू का यह मरुष्टल है यह मरुष्टल है जो यह सर्वादिक जैव विवीता वाला मरुष्टल है और यह जो थार का मरुष्टल है यह सबसे घना बसा हुआ मरुष्टल है और इसमें जनसंक्या गनत्व एक सो तीन किलोमेटर स्कॉयर है इस मरुष्टल का जनसंक्या गनत्व है वो एक सो तीन किलोमेटर स्कॉयर है और इस मरुष्टल को रुक्ष पर्देश भी कहते हैं रुक्ष पर्देश इस मरुष्टल को रुक्ष पर्देश कहने वाले पर परदेश कहने वाले पर्तम व्यक्ति इस्वरी पर्षण थे उसके बाद यह किटेसियस और जूरेसिक प्षाइब लिए उस इंसाल तक समुद्र तक पहला तो यह भी किटेसियस सबिशान तक यह मरूस्तर समुद्र तक पहला था यह दूसरा इसके बाद इस मरुष्टा में मानवजाथी का उत्वाव से भूब्सक्वर से हुआ उसके बाद मरुस्तल में मिट्टी में इस था जिसको राज़तान में रीगिस्तान करते हैं इसमें मिटि वाली मिटि निख बलू इस बाद जैसे कि मान्जतर है उसमें जैसे की एक तो भाग ये और एक भाग ये इसमें जो उत्तर पूर्व पसिम और दक्षिन इसका जो उपर वाला भाग है इसमें डाल होती है उत्तर पूरो से दक्षिनी पसिमी इसमें जो उपर वाला भाग है इसको उस भाग कहते है या इसको थली भी कहते है और ये नीसे वाला भाग है इसको कहते है निम्न भाग या तली उसके बाद एक सब्द आता है दोरे या धरियन रेगिस्तान में पाई जाने वाले जो रेग के टिले है उन्हें हम कहते हैं दोरे या धरियन उसके बाद आपर बालू का या रेग ओगी इस रेगिस्थान में उसमें 58.55% जो सेत्र है वो बालू का इस्तूप यूगत सेत्र है अगला जो दोरे होते है वो लहरदार परकतिके होते है आकरतिके दोरे पाए जाते है उसके बाद दोस्तों बात करते हैं दोरे या धरियन दोरे या धरियन को हम टीले भी कहते हैं तो टीले किस परकार के होते हैं उसमें से नमबर एक बात करते हैं अनुदेदरिय परकार के टीले अनुदेदरिय टीले अर्थार्थ वे टीले जो की हवा के समनान तर सलते हैं उन् और इस परकार हवा सलती है अर्था इनके टीलों के समानतर हवा सलती है इनने कहते हैं अनुदेद्रिय टीले और अनुदेद्रिय टीलों में ये लेर होती है इस लेर को कहते हैं उर्मी तो ये इंपोडेंट टीले है जो अनुदेद्रिय टीले ये टीले है जो पाकिस्तान के स सम्मनीयन ठया पाये जाते हैं अनुदिद्रिय तीले उसके बाद नंबर forgiving अनुदिद्रिय के बाद जो अनुप्रस्थ टीले अर्फार्थ हवा के समकॉर्ण पर पाये जाने वाले टीले को हम कहते हैं अनुपर्ष टीले तो इस परकार हवा सलती है और इस परकार टीले सलते हैं हवा यह समकॉर्ण पर शलती यह टिले है जो समने तया जो बाड मेर जोदपूर और जो अरावली के समानतर सेत्र है अरावली के समानतर सेत्र हवा और तिले समकॉण के आदार पर सलते है हवा समकॉण इसमें तो हवा आया वह समानतर सलती है इसमें समकॉण बनाते हुए सलती है उसके बाद तीसरा बर्कान तिले एक बरखान परकार के टीले होते हैं वो ये टीले है जो सरवादिक नुक्षान दायक और गतिसील परकार के टीले है सरवादिक नुक्षान दायक ये सरवादिक नुक्षान दायक टीले है और सरवादिक गतिसील परकार के टीले है ये बड़े बड़े टीले होते हैं अरज संद्राकार आकर्ति के टीले होते हैं और ये सेकावाटी सेत्र सुरू सीकर जुन जुन में पाए जाते हैं उसके बाद जो अगले टीले है वो है पेराबॉलिक परकार के टीले राजिस्तान में सरवादिक परकार के पेराबॉलिक परकार के टीले पाए जाते हैं इनकी आकरती मैलाओं के हेर पिन के सम्मान होती है यह दोनों कई बार पूसे जा सुके हैं मैलाओं की हेर पिन के सम्मान उसके बाद जो तारा बालू का इस्टूप टिले तारा बालू का इस्टूप परकार के टिले ये तारों के समान नेटवर्क में फैले हुए होता है ये जेसलमेर के जो पोकरणा, मोहनगड़ और गंगानगर के सूरतगड़ में इस परकार के टिले पाए जाते हैं तारा बालू का इस्टूप उसके बाद अगला है वो टिले के परकार वो है सीप अर्थार जो एक बुझावाला टिला है उसे कहते हैं सीप एक बुझावाला टिला उसको हम कहते हैं सीप उसके बाद जो नेब का या सबर काफीज जो जाडियों के पीसे टिले बनते हैं उन्हें कहते हैं नेब का या सबर काफीज ये क्यों संदोज तो ऐसे है जो कि सब तो थोड़े अटपटे लगते हैं लेकिन कई बार एक्जाम में इनके बार में पुच्छा जाता है जाडियों के पीछे बने वाले टिले उसके बाद जो राजस्तान में टिले पाई जाते हैं उनकी सामन्य उस्षाई 10 से 20 मिटर तक होती है लेकिन राजस्तान में सरवधीक टिलों की उस्षाई जो सब से उस से टिले पाई जाते हैं उनकी उस्षाई 60 मिटर होती है उसके बाद एक नौट लगा के मैं आपको कहता हूँ और ये क्यू सनक कही बार R.A.S में भी पूसा जा सुका है कि राजिस्तान में ऐसा कौन सा जिला है जिस जिले में जो सर्वादिक और सभी टीले जो राजिस्तान में पाई जाते हैं अगला सब्दी तली या मरो उसके बाद अगला ताट जो मरुस्तल में अइस्ताई परकार की जिले है वर्षा का थोड़ा सा पाणी आने के बाद जिले बन जाती है अइस्ताई जिले उनका कोई निच्छित नहीं है उन्हें कहते हैं टाट उसके बाद अगला सब्द रन अर्थार्त मरुस्तल में वो भुमी जो दलदल परार की है बारी सोने के बाद दलदल के परकार की जम जाती है उन्हें कहते रन राजस्तान में पर्मुक रम जो निम्न परकार के हैं जेसल मेर जिले में तीन रन पाई जाते हैं सामन्य तया जेसल मेर पोक्रन रन्सित्र और जाकरी और बरमसर उसके बाद जोदपूर में बाप रन्सित्र पाया जाता है बाप रन्सित्र बरमेर में थोब रन्सित्र और पडियारा रन्सित्र जो शुरू जिले में पाया जाता है कई बार दोस्तों ऐसा भी क्योशंस पूछा जाता है कि श्यार ओप्सन देते हैं और श्यार ओप्सनों में आप जो यह रन्ड से तुर्श संटर पाया जाता है उनका विलान कर दीजिये बोतिक विबाजन का पार्ट है और मुरुष्टली करन तो एक सब्सक्राइब आता है अगोर जिसे मारवाडी में अगोर कहते हैं अगोर अंगन के माज्यम से किया गया जल सरक्षन उसे कहते हैं हम अगोर अंगन अर्थान मकान के उपर जो पानी आता है उसको एकत्र करके मुरुष्टल में जल का सरक्षन करते हैं वो सामने तया गाउं में टाके के द्वरा करते हैं अब टाके के जो मुह होता है उसे कहते हैं टाके के मुह को इंडू या सुराक तो आंगन केमाइदम चे किया गया जल सेरक्षण आगोर में किया जाता है और इसको टाके में बरते हैं और इस टाके का जो मुन होता है उसे इंडु या सुरा क्यते हैं उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं जो जल के मुख्य सुरुत है उस Basketा जो धरेलु आश्यक्ता है उस बनाई जाती है उनके जल सरक्षन के लिए जो स्रोत बनाया जाता है उसे कहते हैं नाडी सामन यतया यह मानते हैं कि राज़तान में सरोपरतम नाडी का निर्मान राव जोदा के द्वारा किया गया था यह पी important question है उसके बाद कर्षी कारियों के लिए जो जल सरक्षन किया ज रता है उसे कहते हैं खडीन जो कर्षी कारियों के लिए जल सफिव्षंग करते हैं उसे कहते हैं खणीं यह मंते सब्सक्राइब जैल मेर में पालीवाद ब्रामनों के द्वरा किया गया था पालीवाद ब्रामनों के द्वारा किया गया था ये भी important question की जेसल मेर जिलम है खडीन का निर्मार स्वरोपरतम पालिवाल ब्रामनों के द्वारा किया गया था ये एक बटे फौर परतिसत तो टेक्स वसूल करते थे उसके बाद अगला क्यूसन अगला जल स्रोत टोबा ये जो नाड़ी और खडीने इन दोनों को खोद खोद गर के गयरा किया जाता है उसे कहते हैं तोबा उसके बाद अगला सब्दाता है बेरी मज़ुस्तल में पाई जाने वाले सोटे सोटे कुए है उन्हें कहते हैं पेरी उसके बाद अगला सब्दाता है बेरा डुंडार चित्र है अर तर डुंडार चित्र वो शित्र को कहते हैं जिसमें दो जिले जैपूर और दो सा आते हैं डुंडार चित्र है पाई जाने वाले कुएं को हम कहते हैं बेरा उसके बाद जुनडाड के बाद अगला आता है सब्द जोहड सेकावाटी सेत्र आप सबी को पता है मैंने पहले भी बता दिया था शुरू जुनजुनु सीकर के जिलों के सेत्र को हम कहता है सेकावाटी सेत्र शेकावाटी शेत्र में ऐसे कुए जो अपने आप बन गए अर्था प्रकर्ति कुए हैं प्रकर्ति के द्वारा निर्मित है उन्हें कहते हैं जोड उस जोड के बाद अगले कुए हैं वह सेज्जा यहां पर आप कंप्यूज हो सकते हो आपने एक सब तो बड़ा था निर्जा और एक है सेज्जा निर्जा है यह राम देव जी की पांस रंगों की धज्जा है राम देव जी की पांस रंगों की धज्जा इसे कहते हैं नेज़ा और जो मेवार सित्र है जिसमें उदेपूर चितोडगर राज मजले सम्दित है उसमें पाए जाने वाले जो कुए हैं उन्हें कहते हैं सित्जा उसके बाद जो मुख्य रूप से जल के सोतर है और उन्हें क्यूशन हर बार पूसा ही जाता है वो है बाव या बावडी या सकंदू या करकंदू यह एक इनाम है बावडी के इनाम है इसको बाव भी कहते हैं सकंदू भी कहते हैं करकंदू भी कहते हैं और बावडी भी कहते हैं यह एक वी श्यारो नाम बावडी के ही है जो हम मान सकते हैं परियावासी सब्द या इनको अलग अलग इस्तान पर बोलते हैं अब मुख्य रूप्प से कौन कौन सी बावडिया है। इनसे समनित क्विशंट और हर यह प्सक्रा 술ट सरक्षन का क्यूंद आता है तो यहां सी सभे सोनाता हिए नमबर एक लाहिनी की और दी में आ है यह यह राजस्तान की सबसे सबसे एंक है लाहिन नीजी की वावडी और यह वावडी है जो राजस्तान के शिरोई जिले में पाई जाती है कि उसके बाद सेकंड जो बावडी आती है वो आती है सांध बावडी यह लेब असी स्टेंड तेरा नवंबर दो जार सोड़ा को क्यूशन में आया था दोर जार सब्दा में कई एक्जमा में पूसा था और भी कई एक्जमा में इस क्यूशन को पूसा जाज सुका है सांध बावडी यह अबा नेरी दोसा में है अबा नेरी दोसा क्यों पूसा जाता है क्योंकि इस अब सांध बावडी है अबा नेरी दोसा में इसी के पास एक मंदिर है हरसन माता का मंदिर है वो इतना मत्पून है उस मत्पूनता के कारण ही इस सांध बावडी तो वैसे तो दो पाई जाती है एक सांध बावडी जोदपूर में हैं लेकिन अर्शनमादा के मंदिर के समीफ होने के कारण यह बावड़ी है जो काफी important है सान बावड़ी आपनेरी दोसा में यदि आपके पास दोनों option आए तो आपको करना है आपनेरी क्यांकि आर्शनमादा का मंदिर है और वी पर्षिद है नहीं आए तो जोदपूर आए और तीन अलग option आए दोसा नहीं आए तो जोदपूर कर सकते हैं उसके बाद वहो गए उसके बाद जो तीस्टी नंबर कि बावड़ी है वो है रानी जी की बावड़ी रानी जी की बावडी है जो राज्तान की बुंदी जिले में पाई जाती है और ये रानी नाथा वत्ती से संबन दित है और ये रानी जी की बावडी ये बुंदी जिले में पाई जाती है ये भी लेब असी स्टेंटरा नॉम्बर दोजा चोड़ा को क्यूशन पुछा था उसके बाद पहली की या अड़ा रानी की बावडी अड़ा रानी की बावडी ये टोड़ा राई सिंग टॉंक में है उसके बाद एक बावडी है नौ मंजिला बावडी वो राजस्तान के अलवर जिले में पाई जाती है उसके बाद अगली बावडी है वो एक कांतन बावडी वो राजस्तान के जोदपूर जिले में पाई जाती है उसके बाद अगली बावडी है वो एक भूत बावडी यह बूत बावडी है कि राज़तान के जुनजुन उजिले में पाई जाती है उसके बाद दो बावडी है जो राज़तान की आज के टाइम या सबसे नवीन तम बावडी है वो है आठ नंबर और नो नंबर दस्या बावडी जो हिंडॉन सिटी करोली में है हिंडॉन सिटी करोली और एक है नासन बावडी यह नासन बावडी यह राजदान के अजमेर जिले में इस्तित है तो यह आर नमबर और नव नमबर जो राजदान की सबसे नवींत बावडी है और ये लाईनी की बावड़ी शिरोई जिलम है ये राजस्तान की सबस्वे प्रासिंतम बावड़ी है एक सब्स आता है दोस्तों नेहटा जो राजस्तान में वर्षा का अत्रिक जल होता है जो गरों में बर जाता है उनके निकासी के लिए जो इस्तान रखा जाता है उसे इस्तान को हम नेटा कहते हैं उसके बाद एक सब्स आता है मदार अर्थार्थ जो अत्रिक जल होता है उसको भरने के लिए जो स्रोत रखा जाता है उस्रोत को हम कहते हैं मदार उसके बाद रहन वाटर हार्वेस्टिंग जो वर्षा का जल आता है उस वर्षा के जल को भूमिगत करके जल का जो सरक्षन किया जाता है उसे कहते हैं rain water harvesting तो कई बार यह question पूछते हैं कि rain water harvesting किस से समंदित है तो जल सरक्षन से इसका relation है अगला होज और गजलर यह दोनों सब्द है जो जेसलमेर जिले से समझ दिते हैं और काफी important है क्योंकि कई बार इनको फुसा जा सुका है होज है जो जेसलमेर जिले में वर्षा के जल को सरक्षन करने के लिए बनाए कए गड़े हैं सलिए गड़ी में ऌटि उनको कहते हैं होज और सिद्रदार पाइप लाइन जिसकी सायता से जल को सरक्षन किया जाता है उसए कहते हैं गजलर सिद्रर्दार पाइप लाइन राजसन की है रज़त बुंदें दूसरी है तालाब खरे हैं तालाब खरे हैं तो राजस्तान की रज़त बुंदें और तालाब खरें यह दोनों पुष्टकें जो जल सेलक्षन से समद्दित है और यह लिखी थी अनुक पपम मिस्रव अब एक और इंपोर्टेंट क्यूशन बात करते हैं 28 जनवरी 2016 को जालवार जिले के गर्धन खेडी इस्तान पर राजस्तान की पूरों मुखे मंत्री वसुंद्रा राजे के द्वरा जल स्वालंबन योजना प्राम की गई तो 28 जनवरी तो जालवार जिले के गर्धन खेडी इस्तान पर मुखे मंत्री वसुंद्रा राजे के द्वरा प्राम की गई तो आज बस इतना ही और वीडियो में यह जो टॉपिक है राजस्तान का बहुतिक शवरूप यह कापी लंबा है तो और इससे समद्धे जो जान करिये वह अगलो मीडियो में मिल जाएगी धन्यवाद दोस्तों झाल